हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुदर्शन प्रकाश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल guru chakachak. आज का हमारा टॉपिक है IAS exam में csat की तैयारी कैसे करें। दोस्तों, IAS exam को भारत में सबसे डिफिकल्ट एग्जाम माना जाता है। IAS बनना स्टूडेंट का सपना होता है और उस सपने को पूरा करने के लिए बहुत पढ़ाई करनी होती है। इसी में एक पेपर होता है csat का, मतलब सिविल सर्विस एप्टीट्यूड टेस्ट। ये प्रीलिम्स एग्जाम का पेपर 2 होता है, जिसे जनरल स्टडीज पेपर 2 कहा जाता है। इस पेपर को क्रैक करना थोड़ा कठिन है और स्टूडेंट इस पेपर को लेकर थोड़ा कंफ्यूज भी रहते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट इस पेपर को समझ गए उनके लिए इस पेपर को क्रैक करना काफ़ी आसान हो जाता है। दोस्तों, सबसे पहले समझ लीजिए इस एग्जाम के 3 स्टेज होते हैं, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू। इस एग्जाम द्वारा स्टूडेंट IAS, IPS या IFS बनते हैं। जो कैपेबल स्टूडेंट होते हैं वही इस एग्जाम को क्रैक कर पाते हैं। दोस्तों, प्रीलिम्स एग्जाम में 2 पेपर होते हैं, GS paper 1 और GS paper 2। दोस्तों, GS paper 2 csat का पेपर होता है और इस वीडियो में इसी को डिटेल में समझना है। ये एक क्वालिफाइंग पेपर होता है। इस पेपर में किसी से कंपटीशन नहीं करना होता है, बस आपको मिनिमम 33% मार्क्स लाने होते हैं एग्जाम पास करने के लिए। यहाँ कोई मेरिट नहीं बनती है, बस आपकी योग्यता देखी जाती है। मेंस एग्जाम में बैठने के लिए इसका कोई योगदान नहीं होता है, बस आपको मिनिमम 33% मार्क्स लाने होते हैं। दोस्तों, csat paper में टोटल 80 क्वेश्चन होते हैं, जिनमें प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 2.5 अंक निर्धारित होते हैं। csat का क्वेश्चन पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ध्यान रखिए, इस पेपर में भले ही आपको 33% मार्क्स लाने हैं, लेकिन इस एग्जाम में अनप्रेडिक्टेबल नेचर क्वेश्चंस के कारण मार्क्स लाना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। दोस्तों, अब csat के सिलेबस को जानते हैं। इसमें कई सेक्शन होते हैं जिसे गंभीरता से समझना होगा। देखिए, इसमें comprehension, interpersonal skills including communication skills, logical reasoning and analytical ability, decision making and problem solving, general mental ability, basic numeracy, इसमें नंबर से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। साथ ही मैग्नीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि 10th level के क्वेश्चन होते हैं। इसके बाद है डेटा इंटरप्रिटेशन, जिसमें charts, graphs, tables, data sufficiency etcetera से क्वेश्चंस होते हैं जो कि 10th level से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए सभी के बारे में डिटेल से समझ लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आता है कॉम्प्रिहेंशन। कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है समझना। आप किसी भी पैसेज को पढ़ने के बाद उसको किस तरह समझ पाते हैं।
किसी भी टॉपिक को कई लोग अलग अलग तरह से समझते हैं, लेकिन आप उसे किस प्रकार समझते हैं इसी को कॉम्प्रिहेंशन कहते हैं। लेकिन उसे समझने के बाद उसका सटीक आंसर देना होता है। देखिए, पैसेज पढ़ने और समझने का नेचर अलग अलग हो सकते हैं, इसलिए उसे ढंग से पढ़ने की आवश्यकता होती है। देखिए, इसमें पढ़ने की आदत बनानी पड़ेगी क्योंकि समय कम होता है और पढ़ना अधिक होता है, इसलिए रीडिंग को डेवलप करने की ज़रूरत होती है। इसके लिए आपको न्यूज़पेपर का एडिटोरियल पेज रोज़ पढ़ना है, कई बार पढ़ना है। देश विदेश में चल रहे हॉट टॉपिक मतलब करंट टॉपिक पढ़ना चाहिए। आप मैगजीन पढ़ सकते हैं, बुक पढ़ सकते हैं और आपको किसी भी एसे को पढ़कर समझना चाहिए ताकि आपकी समझने की क्षमता विकसित हो सके। इसके बाद आता है interpersonal skills including communication skills. दोस्तों, इसमें आप दूसरे लोगों के साथ किस प्रकार बातचीत करते हैं, मतलब communication skills, listening skills, stress management, decision making, problem solving methods, verbal communication and non verbal communication से सवाल रहते हैं। इसके बाद आता है logical reasoning and analytical ability. दोस्तों, इसमें रीजनिंग से सवाल रहते हैं, क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड नहीं होते हैं। अगर आप बेसिक बुक के क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं तो csat में भी रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आप चाहें तो पिछले कुछ वर्षों के पूछे गए सवालों को सॉल्व कर लीजिए ताकि आपको क्वेश्चन का पैटर्न समझ आ जाए। इसमें क्वेश्चन समझना ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप यह जान सकें कि आखिर क्वेश्चन पूछे कैसे जाते हैं। इसके बाद आता है decision making and problem solving. एक IAS officer से सबसे ज़्यादा उम्मीद सही डिसीजन मेकिंग की ही होती है। किसी भी समस्या का सबसे सटीक आकलन तथा उसका निवारण, वो भी निष्पक्ष तथा तार्किक तरीके से, एक IAS officer की क्वालिटी दर्शाता है। किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे सस्टेनेबल तथा मोस्ट फिजिबल सॉल्यूशन क्या हो सकता है, इस बात का परीक्षण इस सेक्शन में किया जाता है। इसके बाद आता है general mental ability, basic numeracy and data interpretation. इन तीनों को एक साथ बता देता हूँ। दोस्तों, इसमें गणित से सवाल रहते हैं, क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड नहीं रहता है। अगर आप 10th level के क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं तो आप इस लेवल को पार कर लेंगे। दोस्तों, csat के पेपर में जनरल मेंटल एबिलिटी मतलब सामान्य मानसिक क्षमता, इसमें आपके बौद्धिक क्षमता का टेस्ट लिया जाता है। वहीं दूसरा है बेसिक न्यूमेरेसी, मतलब इसमें संख्या से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तीसरा है डेटा इंटरप्रिटेशन, इसमें आंकड़ा से सवाल पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि IAS exam में csat क्या होता है। अगर कहीं भी इससे रिलेटेड आपको कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में सवाल जरूर पूछिए, मैं आपके सभी सवालों के जवाब दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.